नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का एक बार फिर से haryana MEDIA NEWS पर। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कृषि कानूनों के मसले पर एक बार फिर से जमकर सरकार को घेरा है। गुरुवार को राहुल गांधी ने राष्ट्रपति से मुलाकात की और इन मसलों को उठाया। इसी दौरान मीडिया से बात करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि जो भी मोदी सरकार के खिलाफ बोलता है, ये उन्हें आतंकी बताना शुरू कर देते हैं। राहुल ने इसी दौरान कहा कि अगर कल को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ RSS के प्रमुख mohan bhagwat भी अगर खिलाफ हो जाएं तो उन्हें भी आतंकी बता दिया जाएगा। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के द्वारा लगाए गए किसान आंदोलन में खालिस्तानी समर्थकों का हाथ होने के आरोप पर राहुल गांधी ने जवाब दिया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने अपने संबोधन में कहा, बीजेपी, नरेंद्र मोदी, इनका एक ही लक्ष्य है और वो है किसान मजदूर जो समझ चुका है। उनका लक्ष्य अपने अमीर दोस्तों को फायदा पहुंचाना है। जो भी नरेंद्र मोदी के खिलाफ खड़े होते हैं वो उनके बारे में कुछ ना कुछ गलत बोलते रहते हैं। राहुल गांधी ने आगे कहा कि किसान खड़े हो जाएंगे तो उन्हें आतंकवादी बोल दिया जाएगा, मजदूर खड़े हो जाएं तो उन्हें आतंकवादी बोल देंगे और एक दिन अगर mohan bhagwat जी खुद भी खड़े हो जाएं तो उन्हें भी आतंकवादी ही कह देंगे। जो भी नरेंद्र मोदी से सवाल पूछने की कोशिश करेगा वो आतंकवादी है और नरेंद्र मोदी सिर्फ अपने दो तीन दोस्तों और लोगों के लिए काम कर रहे हैं जिनको वो पूरा हिंदुस्तान पकड़ा रहे हैं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने गुरुवार को राष्ट्रपति से मुलाकात कर कृषि कानून के खिलाफ अपना ज्ञापन सौंपा। इससे पहले भी राहुल गांधी विपक्ष के नेताओं के साथ मिलकर राष्ट्रपति से मुलाकात कर चुके हैं और राहुल ने अपने बयान में कहा कि देश का किसान तब तक पीछे नहीं हटेगा जब तक तीनों कृषि कानून वापस नहीं होते। आज किसानों को पता है कि ये कानून उनके लिए नहीं है, ऐसे में कांग्रेस पार्टी किसानों की लड़ाई में उनके साथ है। केंद्र सरकार को तुरंत संसद का सत्र बुलाकर तीनों कानूनों को रद्द करना चाहिए। बता दें कि एक तरफ राहुल गांधी ने गुरुवार को राष्ट्रपति से मुलाकात की तो वहीं राष्ट्रपति भवन तक मार्च निकालने जा रहे कांग्रेसी नेताओं को हिरासत में भी लिया गया। इनमें कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा भी शामिल रहीं। ऐसे ही देश और दुनिया की तमाम ताज़ा खबरों के लिए देखते रहिए haryana MEDIA NEWS।